ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ विश्वानि देवः सवितर्दुरितानि परासुव यद्भद्रं तन्नासुव। ॐ स्वस्ति स्वस्ति स्वस्ति। सभी दर्शक योग व स्वास्थ्य के सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन करते हैं। आज हम जानेंगे योग के बहुत महत्वपूर्ण क्रिया को, जिसका नाम है शंख प्रक्षालन। तो शंख प्रक्षालन का आज थ्योरी पार्ट समझा देते हैं, कल प्रैक्टिकल, उसके आसन कौन कौन से होते हैं वो समझा देंगे। अभी शरद ऋतु चल रही है, 23 अगस्त से लेकर 23 अक्टूबर तक ये ऋतु चलती है हमेशा, लगभग 22-23 के आसपास शुरू हो जाती है, 22-23 के आसपास बंद खत्म हो जाती है। तो इन दो महीनों में आप अपने शरीर की शुद्धि कर लीजिए। ये साल में बहुत उत्तम समय है आपके शरीर के शोधन का। तो आप अपने शरीर की शुद्धि करना चाहते हैं, पूरे साल भर स्वस्थ रहना चाहते हैं, पूरे साल भर किसी प्रकार के कोई शरीर में जिसको हम प्रभाव कहते हैं, कुप्रभाव कहते हैं, दुष्प्रभाव कहते हैं, भीतर के टॉक्सिन्स के, वो सारे बाहर दूर हो जाएँगे, तब हो जाएँगे जब अंदर के सारे टॉक्सिन्स को आप बाहर निकाल देंगे, बाहर निकाल फेंकें। और वो कब फेंक पाएँगे? जब आप शरीर के भीतर की शुद्धि करने की एक प्रक्रिया जान लेंगे, और उस प्रक्रिया का नाम है शंख प्रक्षालन। उस प्रक्रिया का नाम है शंख धौती। शंख प्रक्षालन, शंख धौती दो नामों से बुलाई जाती है। और कंप्लीट डिटॉक्सिफिकेशन नाम की एक क्रिया जिसको हम शंख प्रक्षालन कहते हैं, शरीर के सारे ही अवरोध, सारे मलों का निष्कासन और सारे विजातीय द्रव्य यानी टॉक्सिन्स का निष्कासन, यानी शरीर से बाहर निकाल के फेंक देता है उनको, और शरीर को फिर से तरोताजा शुद्ध कर देता है। इसका नामकरण भी ऐसे ही हुआ है, शंख। शंख यानी कि एक वाद्य यंत्र होता है जो प्राय घरों में पूजा के समय बजाया जाता है, मंदिरों में भी बजाया जाता है। और वो शंख कुछ इस प्रकार का होता है कि ऊपर से पानी उसमें डाला जाता है और नीचे से पूरा ऐसे अंदर की तरह बना हुआ होता है, और फिर नीचे से पानी इसका बाहर आ जाता है। तो उसी प्रकार के करीब करीब आकार की हमारी आंतों का आंतों का प्रकार होता है, कुछ इसी प्रकार से। तो शंख प्रक्षालन का मतलब संस्कृत भाषा का शब्द है कि प्रक्षालन का मतलब होता है धुलाई करना, धोना, क्लेंजिंग करना। तो हमारी आंतों की क्लेंजिंग करना, भस्त्रिका प्राणायाम करते रहें और शंख प्रक्षालन की विधि को सीखते और समझते भी रहें।
गहरी लंबी श्वासों के साथ में भस्त्रिका प्राणायाम का अभ्यास कर रहे हैं। बीच में यदि थक जाएँ तो सूक्ष्म व्यायाम से आप अपने कंधों को, अपनी गर्दन को, सबको मूवमेंट करें और अच्छे ढंग से इसका मूवमेंट करके इसको कंधों को भी चला करके एक ऊपर और एक नीचे, फिर एक ऊपर, फिर एक नीचे, ऐसे करें। श्वास भरते और श्वास छोड़ते हुए। गोल गोल चलाएँ। आज शंख प्रक्षालन नाम की महत्वपूर्ण क्रिया को आज हम समझ लेते हैं। आगे की क्रिया कल देखेंगे। प्राणायाम करते हुए भस्त्रिका प्राणायाम तो करते रहे, ये तो सामान्य रूप से वैसे भी बैठे बैठे सहजता से की जा सकती है और सुना भी जा सकता है। नहीं हो पा रही, श्वास भरते हुए हाथों को ऊपर ले जाएँ और श्वास छोड़ते हुए हाथों को नीचे ले आए। नहीं हो पा रही, ऐसे ही करें। श्वास भरते हुए हाथ फैलाएँ, श्वास छोड़ते हुए हाथों को वापस समेट लें। ऐसे करते करते आपके भस्त्रिका का अभ्यास हो जाएगा। इस तरह से दूसरा एक अगला अभ्यास भी ऐसा है, श्वास भरते हुए हाथ ऊपर, श्वास छोड़ते हुए हाथ को नीचे ऐसे मुट्ठियाँ बंद कर। हम जवान लोग हैं जिनको हाई बीपी की प्रॉब्लम नहीं है, वे लोग तो तेज कर सकते हैं ऐसे। जो पूर्णतः स्वस्थ और बलवान है, जो युवा है, वे लोग तो तेज श्वास पूरे श्वासों के साथ करें। श्वासों को भरते हुए हाथों को ऊपर, श्वासों को छोड़ते हुए हाथों को नीचे, ऐसे। अब हार्ट की डिजीज वालों को, हाई ब्लड प्रेशर वालों को, दोनों को इतने तेज अभ्यास से बचना चाहिए। जिनको चक्कर आते हैं उनको तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए इतना तेज अभ्यास। और फिर इस प्रकार के अभ्यास को भी कर सकते हैं ऐसे। श्वास भरते हुए हाथों को ऊपर और श्वास छोड़ते हुए मुट्ठियाँ बंद करते हुए हाथों को ऐसे नीचे पीछे की तरफ ऐसे मारें। तो आज शंख प्रक्षालन को समझ रहे हैं तो शंख को हमने जाना, जिसको संध्या के काल में बजाया जाता है। भस्त्रिका करते रहे धीरे धीरे स्लो वाला, deep inhale and deep exhale without holding.
करते रहे, सुनते रहे शंख प्रक्षालन की विधि को। तो शंख आपको बताया कि एक वाद्य यंत्र होता है जो कि प्राय मंदिरों में, पूजा घरों में, देव देव पूजा स्थलों में बजाया जाता है अथवा घरों में भी संध्या काल में बजाते हैं, जिससे कि वायरस, जिससे कि कीटाणु, जिससे कि रोगाणु, ये तीनों प्रकार के जो भी आसपास में हमारे होते हैं उन सब का नाश हो जाता है शंख की ध्वनि से। इस शंख की और घंटा ध्वनि से बहुत सारे रोगाणु, कीटाणु और विषाणुओं का नाश होता है, बहुत सारों का। सारों का तो सबका तो नहीं हो पाता, इन काफियों का हो जाता है। इसीलिए शंख की ध्वनि हमारे घर में बजनी चाहिए। श्वास पूरा भर के और शंख के भीतर बहुत तेज श्वास फेंका जाता है, फूंका जाता है, तब जाकर के इसके भीतर से ध्वनि निकलती है। तो शंख ध्वनि, इससे भी एक प्राणायाम होता है। शंख से भी प्राणों का विकास होता है, लंग्स का, फेफड़ों का विकास होता है और खूब अच्छा खासा श्वास भरने की क्षमता बढ़ जाती है हमारी। तो प्राणायाम का एक अभ्यास शंख बजाने से भी होता है। तो शंख के नाम से प्रक्षालन यानी धोना, धुलाई करना, भस्त्रिका करते रहें। कपाल भाती में आ जाए तो आज शरद ऋतु के लिए जो टॉक्सिन्स डिटॉक्सिफिकेशन के मेथड होते हैं उनमें कपाल भाती भी है। कपाल भाती श्वास को बाहर फेंक रहे हैं दोनों नासिका के नासिका के दोनों छिद्रों से एक पूर्वक। एक सेकंड में एक बार। हमें केवल छोड़ने पर ध्यान देना है, श्वासों को छोड़ने पर बस। श्वास भरनी नहीं है, अपने आप अंदर जाएगी, अंदर अपने आप आ जाएगी। चेहरा नहीं बिगड़ना चाहिए, कंधे नहीं बिगड़ने चाहिए, गर्दन नहीं हिलनी चाहिए। कई बार गलत भी करते हैं लोग, ऐसे करते हैं, कुछ लोग चेहरा बिगाड़ते हैं, कुछ लोग गर्दन हिलाते हैं। ये सारी गलत विधियां हैं, आपको सही करनी, बिल्कुल सहजता से। तो शंख प्रक्षालन की विधि आज हम समझ रहे हैं। तो शंख प्रक्षालन को करने के लिए सबसे पहले आपको पाँच से सात दिन पहले योगासनों का अभ्यास करना पड़ेगा। पांच योगासन कल हम करके बताएंगे, आज केवल थ्योरी बता रहे हैं, नहीं तो पूरी तरह से आप समझ नहीं पाएंगे। कल इसी शरद ऋतु में विशेष कार्यक्रम का दूसरा भाग होगा जिसमें हम शंख प्रक्षालन की पूरी विधि आसनों सहित बताएंगे। तो आज विधि इसको समझा देते हैं। तो इसमें पहला पहला ताड़ासन, फिर तिर्यक ताड़ासन और कटी चक्रासन, बैठ करके शंखासन या उदराकर्षण आसन और लेट करके पेट के बल, जिसको हम कहते हैं तिर्यक भुजंग आसन। फिर से कह देता हूं, एक ताड़ासन, एक तिर्यक ताड़ासन। ताड़ासन मतलब खड़े होकर के पूरा खींचते हैं, तिर्यक ताड़ासन यानी ऐसा, ये खड़े होकर के। कटी चक्रासन इस प्रकार से, इसमें ऐसे समेट भी लेते हैं, खड़े खड़े होना।
और बैठ करके उदराकर्षण आसन और लेट करके पेट के बल, जिसको हम कहते हैं तिर्यक भुजंग आसन। ये पाँच आसन किए जाते हैं। कब किए जाते हैं? पहले पाँच सात दिन पहले आप इसका अभ्यास करें, फिर उसके बाद जिस दिन आपको, जैसे रविवार को, संडे को आपको शंख प्रक्षालन यानी पूरे शरीर की शुद्धि करनी है तो शनिवार को ही रात्रि में आप दूध में मुनक्का डाल करके अच्छी खासी बारह, पंद्रह, बीस मुनक्का है पंद्रह एक मुनक्का है डाल करके चबा चबा करके खा लें। जिनको डायबिटीज़ है वे भी मुनक्का ले सकते हैं, उससे डायबिटीज़ बढ़ती नहीं है, कम मात्रा में ले सकते हैं। गर्म दूध में मुनक्का को उबालें थोड़ा, फिर चबा चबा करके खा जाएँ और उसके ऊपर दूध पी लें। इस प्रकार से आप मुनक्का वाला दूध पियेंगे और मुनक्का ही लेंगे दूध के साथ में तो सुबह आपकी क्लेंजिंग अच्छी हो जाएगी, क्लीनिंग अच्छी हो जाएगी। फिर सुबह उठ करके आपको पानी तैयार करना है, गर्म गुनगुना पानी तैयार करना है, जिसमें नींबू और सेंधा नमक डालना है और अच्छी खासी मात्रा में चार पाँच लीटर तैयार करना है। चार पाँच लीटर पानी तैयार करके उसमें नींबू भी डालना है और सेंधा नमक भी डालना है, इतना कि थोड़ा बीच बीच का सा स्वाद हो जाए, ऐसे बहुत ज़्यादा नहीं हो जाए, बहुत कम भी नहीं हो, पीने लायक हो। उसके अलावा इसमें <clears throat> ये ध्यान रखना है कि अगर किसी को चर्म रोग है तो उसको नमक नहीं डालना चाहिए। किसी को यदि जोड़ों में दर्द है, वात के विकार हैं, आर्थराइटिस आदि आदि की समस्या है, उनको फिर नींबू नहीं डालना चाहिए। और जिनको ये दोनों चीजें हो, हाई ब्लड प्रेशर हो, चर्म रोग हो और साथ में जोड़ों का दर्द हो, दोनों तीनों चीजें हो, समस्याएँ हो, उन लोगों को नींबू और नमक दोनों नहीं डालना। उन लोगों के लिए तो केवल गर्म पानी करना है और उस गर्म पानी को पी जाए, अच्छा खासा पी जाए, एक से दो गिलास पी जाए और फिर इन पाँच आसनों को करें। खड़े होकर के ताड़ासन करें, पाँच से सात बार उसको कर लेंगे, फिर तिर्यक ताड़ासन कर लेंगे, पाँच से सात बार उसको कर लेंगे, फिर उसके बाद कटी चक्रासन कर लेंगे, पाँच से सात बार उसको कर लीजिए, फिर बैठ करके उदराकर्षण आसन उसको कर लीजिए। कैसे होता है एक बार देख भी लेते हैं, ये वाला तो आप सबको नहीं पता होगा, फिर भी देख लेते हैं। दोनों पैरों से इस प्रकार से दोनों पंजों के बल बैठ जाते हैं और एक घुटने को दूसरे ऐसे पैर से लगाते हैं और इसको यूँ दबाते हैं, श्वास बाहर और पीछे की तरफ घूम जाते हैं। पेट पर मन को टिकाते हैं क्योंकि पानी भरा हुआ होगा, पानी पिया हुआ होगा। इतना इतना करना है, इसको शंखासन या फिर उदराकर्षण आसन कहते हैं। ऐसे श्वास श्वास बाहर, इस घुटने को यूँ लगाएँ पैर से और इस घुटने को यूँ दबाएँ, श्वास बाहर, पीछे घूम जाए। इस तरह से थोड़ी देर रुके, ऐसे पांच पांच सात सात आठ आठ बार इस आसन को करें। फिर लेट करके तिर्यक भुजंग आसन, भुजंग आसन करते हैं जैसे पीछे घूम जाए, पैरों में थोड़ा फासला रख के, कंधे के ऊपर से देखें, पिछले दूसरे वाले दाएँ कंधे के ऊपर से बाईं एड़ी को देखें। इस तरह से ये आसन भी पांच सात बार करें। कल आपको आसन भी करके बताएंगे ये पांचों अच्छे ढंग से, पूरी शंख प्रक्षालन की विधि आसनों के साथ कल बताएंगे। आज थ्योरिकल आप अच्छे ढंग से समझ लें, ताकि दो भागों में कार्यक्रम होगा तो आप अच्छे ढंग से समझ पाएंगे, तो अगले रविवार को आप भी कर सकते हैं अपने घर में। तो क्या? अच्छा कोई बात नहीं संगीता जी, कल है ना बता देंगे, कल के कार्यक्रम में आप आपको पाँचों आसन बता देंगे, है ना? ठीक है? संगीता जी शर्मा हमारे दर्शकों में तो आपका स्वागत है इस कार्यक्रम में। तो कल आपको इस कार्यक्रम में बताएँगे, पाँचों के पाँचों आसन बता देंगे। इस प्रकार से ये पाँच आसन आप पाँच पाँच बार कर लेंगे तो पच्चीस, बीस, पच्चीस आसन बीच में आपको जैसे ही पाखाने की हाजत लगे, यानी कि आपको फ्रेश होने की हो रही हो, उस समय आप उस आसनों को छोड़कर तुरंत जाके टॉयलेट में बैठें और फ्रेश होने का प्रयास करें, ज़्यादा ज़ोर ना लगाएँ। सामान्य रूप से जैसा भी आपका मल निकलता, जैसा भी आपका स्टूल पास होता है वैसा होने दें, कोई बड़ी बात नहीं, अभी पाँच सात बार में अच्छे ढंग से होने लगेगा। फिर उसके बाद फिर वापस आए, आप पानी पिए, फिर से एक से दो गिलास पानी पी ले में अच्छा जितना पिया जा सके, क्योंकि उसके बाद आपको आसन भी करना है। फिर आसन करें, ताड़ासन, तिर्यक ताड़ासन, कटी चक्रासन, शंखासन और जिसको हम तिर्यक भुजंग आसन कहते हैं वो भी। ये कर ले में फिर से इस दौरान फिर से आपको लगेगा कि फ्रेश होना है, फिर जाएँ, फिर वापस आ जाएँ वहाँ से, वहाँ तब भी ज़ोर ना लगाएँ, फिर वापस आ जाएँ, फिर पानी पिएँ, फिर ये पाँच आसनों का फिर से अभ्यास करें, फिर आपको जाना होगा, फिर जाएँ, ऐसे पाँच से सात बार। आपका जिनका वज़न बढ़ा हुआ है उन लोगों का वज़न भी घट जाएगा, जिनके शरीर में पचासों समस्या आ रखी है, स्किन की डिजीज, जिसके कईयों के तो ऐसा है कि ये मुआ से ही पीछा नहीं छोड़ते, पिंपल्स ही पिंपल्स, पेट की समस्या ही खत्म नहीं हो रही, पिंपल्स ही पिंपल्स है। सिंपल जितना रहना चाहते हैं उतना पिंपल्स घेर लेते हैं। तो इसीलिए आपको शंख प्रक्षालन से चर्म रोग, शंख प्रक्षालन से ब्लड प्रेशर, शंख प्रक्षालन से पेट की लगभग सारी समस्याएँ, एसिडिटी, गैस, कब्ज, अजीर्ण, पित्त बढ़ना, ये सब समस्याएँ समाप्त सी हो जाएँगी। ये ध्यान रखना। पाँच सात बार जब जैसा पानी पिया है तब तक वैसा ही पानी निकलने लगेगा पाँच सात बार फ्रेश होने के बाद। फिर इसका मतलब आपका शरीर बिल्कुल क्लीन हो गया, बिल्कुल साफ़ सुथरा हो गया। अब आपको और क्लीन करने की आवश्यकता नहीं है। इस क्रिया को आप, ये शरद ऋतु है, देखो तेईस अगस्त से लेकर आज चौदह सितंबर हो गए, चौदह तारीख ही है ना, चौदह सितंबर, तो आठ दिन वो और चौदह ये, तो इन साठ दिनों में से इक्कीस दिन लगभग निकल गए, बाईस दिन, तो साठ में से बाईस निकल गए, तो कभी अड़तीस दिन और है। इन अड़तीस दिनों में आप तीन बार शंख प्रक्षालन आराम से कर सकते हैं, दस दस दिन के गैप से। लघु शंख प्रक्षालन तो डेली कर सकते हैं, लघु शंख प्रक्षालन भी कल आपको बता देंगे, और पूर्ण शंख प्रक्षालन की विधि में जो आसन शेष रह गए हैं वे सारे बताएँगे, पाँचों के पाँचों आसन बताएँगे। ये जैसा पानी पीते हैं वैसा ही आने लगेगा पाँच सात बार फ्रेश होने के बाद।
पहले कैसा आ रहा है मल, फिर कैसा आएगा, फिर धीरे धीरे पतला होने लगेगा और पतला होने लगेगा। वर्षों भर का जो कचरा गंदगी जमी हुई है मेम्ब्रेन्स में, आंतों के नीचे के भाग में, ऊपर में, साइड्स में, एनस पार्ट में, एनल पार्ट में भी अंदर बहुत सारा मल जमा होता है, वो सारा बाहर निकलने लगेगा टूट टूट करके। आपको खुद को देखकर हैरानी होगी कि मेरे शंख प्रक्षालन यदि नहीं करते तो हमारे अंदर की गंदगी कैसे निकलती। और शंख प्रक्षालन करने के बाद आप तत्काल कुछ खाना नहीं है, उस दिन आपको परिश्रम का कोई काम नहीं करना, उस दिन आपको थोड़ा लेटना है, आराम रेस्ट करना है, मूंग की दाल की खिचड़ी खानी है, घी डाल करके अच्छी खासी खानी है, ल्यूब्रिकेशन बराबर होना चाहिए शरीर में। और उसके अतिरिक्त आपको ये भी ध्यान रखना चाहिए कि तत्काल या सामान उसी दिन कोशिश करें कि हल्का फुल्का ही खाएं, हैवी फूड ना लें। हैवी फूड लेंगे तो फिर क्या होगा, आपका पेट इतना अच्छा खासा बढ़िया क्लीन हुआ था फिर से खराब हो जाएगा, तो उसका शंख प्रक्षालन का लाभ ही नहीं होगा। इसी तरह से ये शंख प्रक्षालन किया जाता है। कल और इसके बारे में प्रकाश डालेंगे, प्रैक्टिकली आसन भी बताएंगे। तो आज के कार्यक्रम में इतना ही रखते हैं और शांति पाठ के लिए सीधे होकर बैठ जाएं। ओम शांति शांति शांति, सर्वेभ्यो नमः। सभी को सादर नमस्ते। आज के कार्यक्रम में हमारे साथ जो नए दर्शक भी जुड़े उनका भी बहुत बहुत स्वागत करते हैं, धन्यवाद, आभार प्रकट करते हैं। Swami News, स्वामी परिवार का भी बहुत बहुत आभार, धन्यवाद। कल के कार्यक्रम में फिर मिलेंगे। कल फिर हम शंख प्रक्षालन और लघु शंख प्रक्षालन के बारे में फिर जानेंगे। नमस्ते संगीता जी और भी सभी दर्शक जितने भी लाइव हमारे कार्यक्रम में बने थे, सबका बहुत बहुत धन्यवाद। कल फिर से मिलते हैं, तब तक करें योग, रहें निरोग। इस कार्यक्रम को आप सारा दिन भी देख सकते हैं। यही कार्यक्रम कल सुबह सात बजे स्वामी चैनल के यूट्यूब चैनल पर, यूट्यूब के उस चैनल पर चलेगा प्रीमियर के रूप में। अभी तो ये लाइव चल रहा है और कल फिर लाइव वापस फेसबुक पर चालू हो जाएगा। तो दोनों समय आपको शंख प्रक्षालन, और ये जिन्होंने नहीं देखा है वे लोग भी इसको बाद में देख सकते हैं, ये फेसबुक पर सेव हो जाता है। अभी तो लाइव चल रहा है, बाद में भी इसको आप देख सकते हैं। तब तक के लिए सबको नमस्ते, सबका धन्यवाद। ओम शम। कल फिर मिलेंगे।